दोस्तों, आपने एक कहावत तो सुनी होगी कि अगर आप खुद को समय के साथ बदल नहीं सकते तो समय आपको अपने हिसाब से बदल देता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बिजनेस आइडिया बताऊंगा जिसको आप स्टार्ट करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। एक यूनिक बिजनेस आइडिया आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। दोस्तों, आपको ये तो पता होगा आगे बारिश का समय आने वाला है और जैसा कि आपको पता है कि ये मॉडर्न लोग हैं, ये छतरी या अम्ब्रेला ले जाना पसंद नहीं करते। एक समय था जब बारिश का टाइम आता था, लोग ऑफिस जाते थे, सभी के बैग में अम्ब्रेला रखा हुआ था और कोई मार्केट भी जा रहा है तो भी रखे ले जा रहे हैं, धूप से बचने के लिए भी अम्ब्रेला का यूज कर रहे हैं। लेकिन जैसे जैसे चेंजिंग आती गई, लोगों ने ये चीज़ छोड़ दी और अम्ब्रेला का यूज भी चला गया। लेकिन आपको एक बात बताऊं कि जब कोई चीज़ छूटती है तो उसके बदले कोई एक ऐसा अल्टरनेटिव आ जाता है जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड होती है मार्केट में। जैसे पहले बाइक चलती थी तो लोगों ने बाइक का यूज कम किया तो फोर व्हीलर आ गई, फोर व्हीलर का यूज कम किया तो और आगे चीज़ें आ गई। तो इस तरीके से चीज़ें आगे आती जाती हैं। अब हुआ क्या कि जैसे कि आ, ये बारिश का समय आने वाला है तो छतरी का यूज नहीं करते। आज के समय पर लोग rain card का यूज करते हैं। आप कहोगे ये rain card क्या होता है, तो सबसे पहले मैं आपको rain card दिखाता हूँ। इधर साइड में आप ये देख सकते हैं, rain card की वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ कि एक छोटा सा पैकेट जो कि आपके पर्स में भी आ सकता है, उसको बारिश के समय पर आप किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक छोटे से पैकेट को आप जेब में रख सकते हैं, अपने पर्स में रख सकते हैं और जब आपको एक साथ इमीडिएटली बारिश का मौसम कहीं दिखे और बारिश आ जाए तो तुरंत इसे ओपन करके आप पहन सकते हैं और उस बारिश से बच सकते हैं। तो ये तो आपके फायदे की बात हुई और जो इस प्रोडक्ट को यूज करेगा उसके फायदे की बात हुई। लेकिन आज मैं बताऊंगा कि कैसे इसी का जो rain card इसे बोलते हैं, इसका आप बिजनेस कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों, ये तो आपको पता चल चुका होगा, ये एक यूनिक चीज है और इसको लोग सबसे ज़्यादा खरीदना पसंद भी करेंगे क्योंकि छतरी या अम्ब्रेला लोग रखना पसंद नहीं करते और ये एक छोटा सा पैकेट है जिसे पर्स में हर कोई रख सकता है, तो इसको खरीदना बहुत ज़्यादा लोग पसंद कर रहे हैं। दूसरी चीज़, बारिश का मौसम भी आने वाला है तो उस समय इसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहेगी। अब भाई बात करते हैं कि इसका बिजनेस आप किस तरीके से कर सकते हैं उस चीज़ की। तो सबसे पहले इसकी मैं कॉस्ट बताता हूं आपको कि ये कितने रुपए में आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ये 25-26 रुपए में आपको मिल जाएगा। मैं इसका Buy Now लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से इसे खरीद सकते हैं बल्क में।
तो आपको 25-26 का ये मिल जाएगा। इसे आराम से 40-45 रुपए का आप आसानी से सेल कर सकती हैं। अगर इसकी रेट को हम अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या ऑनलाइन से कंपेयर करें तो वहाँ पे यही 80 रुपये, 100 रुपये, 120 रुपये तक का सेल हो रहा है, जिसे आप ऑफलाइन मार्केट में 45 रुपये का आसानी से सेल कर सकते हैं और एक लिमिटेड टाइम पीरियड में काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। आपको बताना चाहूँगा, जो लोग इसको ऑनलाइन सेल करना चाहें तो वो लोग ऑनलाइन भी सेल कर सकते हैं। इसे आप बल्क में खरीदिए, 100 पीस, 200 पीस, इतने ज़्यादा भी मत खरीदिए। आप ऐसा करिए कि जैसे आपको 25 रुपए का पड़ रहा है तो आप 100 पीस खरीद लीजिए, 25 रुपए के हिसाब से 2500 रुपए के हो गए 100 पीस। उसके बाद इसे सेल करने का ट्राई करिए, अपनी दुकान पर रखिए या अपनी लोकल मार्केट में घूमिए, वहाँ पे दुकान वालों से कांटेक्ट करिए, उन्हें बताइए इसके बारे में, देखो ये कितनी अच्छी चीज़ है, और उसके बाद आप इन्हें सेल करिए और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मार्जिन आप एक शॉर्ट टाइम में इससे कमा सकते हैं। काफ़ी अच्छी चीज़ है, आप एक बार यूज करके देखिए खुद और उसके बाद आपको अच्छा लगे तो आगे से सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को और ज़्यादा लंबी नहीं करूंगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बता देना। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा देना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।